हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel educational Adda. दोस्तों, हम लोग ज्ञान बिंदु के द्वारा लाया गया Current Affairs का सेट देख रहे थे, जिसमें हम लोगों ने सेट नंबर 31 तक कवर कर लिया है। आज के सीरीज़ में हम लोग सेट नंबर 31 से लेके सेट नंबर 35 तक कवर करेंगे। अगर आप लोगों ने हमारी पहले की वीडियोस को नहीं देखा है तो उसे ज़रूर से देख लीजिएगा, क्योंकि Current Affairs सारे एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा संख्या में पूछे जाते हैं। तो Current Affairs पे आपकी पकड़ होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए और करंट अपने Current Affairs की तैयारी को और भी अच्छी कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वर्ष तक मंगलयान टू का लॉन्च अपेक्षित है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 2024 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश में तेईसवां फीफा फुटबॉल विश्व कप का आयोजन किया जाएगा? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा नया सवेरा योजना चलाया जा रहा है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अल्पसंख्यक मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक रिपोर्ट के अनुसार विश्व के शीर्ष 50 महानतम स्थानों में भारत के कौन से दो स्थानों को शामिल किया गया है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, लद्दाख तथा मयूरभंज। मयूरभंज दोस्तों उड़ीसा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वर्ष तक भारत सरकार ने सिकल सेल एनीमिया के उन्मूलन का लक्ष्य रखा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 2047 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में बांग्ला महोत्सव का आयोजन किया जाता है? बांग्ला महोत्सव समझ के आप लोग पश्चिम बंगाल मतलब लगा दीजिएगा, ये मेघालय में मनाया जाता है। इसका सही answer option number C Meghalaya हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे 22वें विधि आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ऋतुराज अवस्थी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस संगठन के द्वारा ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स जारी किया जाता है? तो ये डब्ल्यू ई एफ के द्वारा किया जाता है, वर्ल्ड इकोनॉमी फोरम। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार किस राज्य में मैंग्रोव वन क्षेत्र की, की सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई है? तो मैंग्रोव वन पूछ रहा है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ओडिशा में सबसे ज़्यादा मैंग्रोव वन पाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2023 में जारी फोर्ब्स अरबपति सूची में मुकेश अंबानी को विश्व में कौन सा स्थान मिला है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, नवा स्थान मुकेश अंबानी जी का है पूरे विश्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 भारतीय विजेता आर रवि कन्न किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो ये चिकित्सा क्षेत्र से संबंधित है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इनको 2023 का रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अड़सठवां फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में किस अभिनेता को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड मिला है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी राजकुमार राव को। अगला क्वेश्चन, जुलाई 2023 में भारत सरकार द्वारा निम्नलिखित किस प्रकार के चावल के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो ये गैर बासमती चावल पर प्रतिबंध लगाया गया है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से बिहार के किस व्यक्ति को वर्ष 2023 का पद्मश्री पुरस्कार नहीं दिया गया? यानी पूछ इसमें से आपको देखना है कि किसको किसको दिया गया है। तो सुभद्रा देवी को दिया गया, आनंद कुमार को दिया गया, कपिल देव प्रसाद को दिया गया। किसको नहीं दिया गया है? तो आचार्य चंदना जी को नहीं दिया गया। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा शक्ति स्मार्ट कार्ड योजना की शुरुआत की गई है? तो ये कर्नाटक सरकार के द्वारा किया गया है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कहाँ पर भारत में बच्चों के लिए पहला कैंसर अस्पताल बना बनेगा? ध्यान रखिएगा, कैंसर कैंसर अस्पताल बनेगा, बच्चों के लिए होगा ये। और ये कहाँ बनेगा? तो पटना, हमारे बिहार पटना में बनेगा। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विंबलडन 2023 में पुरुष एकल वर्ग का विजेता है? तो विंबलडन ट्रॉफी किस के विजेता रहे हैं कार्लोस अल्कराज। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार बाजरा की फसल पर 2023-24 के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य में प्रति क्विंटल कितना रुपए की वृद्धि की है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, 150 रुपए की। दोस्तों सेट नंबर 31 कंप्लीट हो गया है। हम लोग अब सेट नंबर 32 को देखेंगे।
सेट नंबर बत्तीस का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार भारत के किस जिला का कुल वस्तु की निर्यात में हिस्सेदारी सर्वाधिक रही है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Jamnagar. Next question है, वर्ष 2022 का हिंदी भाषा में साहित्य अकादमी पुरस्कार किसको दिया गया है? तो ये बद्री नारायण को दिया गया है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्रक्षेपण यान के द्वारा डीएस सार मिशन को इसरो द्वारा प्रक्षेपित किया गया है? तो डीएस सार मिशन को P S L V C fifty six के द्वारा प्रक्षेपित किया गया। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहने वाला एनआईए के महानिदेशक कौन है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, दिनकर गुप्ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको नेपाल के नए राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? तो नेपाल के राष्ट्रपति अभी रामचंद्र पौडेल है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2023 में विश्व स्वास्थ्य दिवस की थीम क्या है, क्या था? तो इसका थीम, विश्व स्वास्थ्य दिवस का थीम था हेल्थ फॉर ऑल। इसका right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में पूर्वोत्तर कृषि कुंभ 2023 का आयोजन किया गया है? पूर्वोत्तर पूछ रहा है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, कृषि कुंभ कहाँ पे किया गया है? तो मेघालय में किया गया है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 का विजेता बना है? तो ऑस्ट्रेलिया बना है। आप सब लोगों ने ये मैच तो जरूर ही देखा होगा, जिसमें फाइनल में भारत को हराकर इन ऑस्ट्रेलिया जो है वो चैंपियन बना। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा हर घर ध्यान अभियान की शुरुआत की गई है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, संस्कृति मंत्रालय के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन Nalanda until we meet again पुस्तक के लेखक हैं?
तो ये गौतम बोरा इसके लेखक हैं। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस शहर में विश्व का सबसे बड़ा कार्यालय भवन बना है? इसका right answer option number C Surat हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का क्षेत्रीय कार्यालय खोला गया है? कौन से देश में खोला गया है? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, मलेशिया में खोला गया है H A L Hindustan Aeronautics Limited. इसका right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस शहर में मोटो जीपी 2023 का पहली बार आयोजन किया गया? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नोएडा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने लोक मिलनी योजना की शुरुआत की है? तो पंजाब सरकार के द्वारा किया गया है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पहला संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? ये पहला संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन है जो कि एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो ध्यान रखिएगा ये इसका आयोजन न्यूयॉर्क में किया गया। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो नरेंद्र मोदी जी को किया गया। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। दोस्तों हमारा सेट नंबर बत्तीस यहीं कंप्लीट होता है। अब हम लोग सेट नंबर तैंतीस को देखेंगे। सेट नंबर तैंतीस का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार द्वारा नाइट नेविगेशन ऐप जारी किया गया है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, असम सरकार के द्वारा नाइट नेविगेशन ऐप को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में औद्योगिक क्षेत्र की उपलब्धि को मापने के लिए निम्न में से कौन सी संस्था औद्योगिक उत्पादन को सूच के सूचकांक को जारी करती है? औद्योगिक उत्पादन के सूचकांक को कौन जा, जारी करती है? तो आप ध्यान रखिएगा इसमें से कोई भी नहीं है ऐसा। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पर्पल कैप विजेता मोहम्मद शमी ने इंडियन प्रीमियर लीग 2023 में कितने विकेट लिए थे? तो इन्होंने टोटल 28 विकेट लिए थे, 28 इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2023 में विश्व क्षय रोग दिवस का थीम क्या है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, yes we can end TB. Next question है, भारत द्वारा किस देश में बुंजी ब्रिज का निर्माण किया गया है? तो बुंजी ब्रिज ब्रिज का निर्माण मोजाम्बिक में किया गया। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रही भारत मंडपम का निर्माण किस शहर में किया गया है? इसका सही आंसर हो जाएगा नई दिल्ली। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शहर में तीन अगस्त 2023 को शून्य छाया दिवस देखा गया? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हैदराबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाचारों की सुर्खियों में रहे जल दोस्त मार्क टू के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जलाशयों में जलीय खरपतवार और तैरते कचरे को निकालने वाला एक एयरबोट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी की रोजगार कार्य समूह की कौन सा बैठक भारत से बाहर हुआ? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तीसरा चरण। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य अमेरिका के किस राज्य में हिंदू फोबिया की निंदा करते हुए एक प्रस्ताव पारित किया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा जॉर्जिया। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2023 में निम्नलिखित किस कंपनी को महारत्न कंपनी का दर्जा प्राप्त हुआ है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा all India limited. Next question है, ट्रांस सिटीज पहल किस देश में प्रारंभ की गई है? तो ये चीन में स्टार्ट किया गया है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिक्स संगठन में कितने नए सदस्यों को 1 जनवरी 2024 से शामिल किए जाने की मंजूरी दी गई है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा छः। अगला क्वेश्चन है, आकांक्षी जिला कार्य कार्यक्रम की सफलता को देखते हुए केंद्र सरकार कितने ब्लॉक में आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम शुरू करेगी? तो 500 ब्लॉक में शुरू करेंगी। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हरित गुंबद योजना को किस प्रकार के प्रदूषण की रोकथाम के लिए लागू किया गया है? तो हरित गुंबद योजना ये ध्वनि प्रदूषण के रोकथाम के लिए शुरू किया गया। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश सुधीर सुदीरमन कप 2023 का उपविजेता रहा? तो सुदीरमन कप का उपविजेता दक्षिण कोरिया रहा। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की यूपीआई ने किस देश के पे नाउ मोबाइल ऐप भुगतान पद्धति के साथ समझौता किया है? इसका सही answer option number A Singapore हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास की वर्तमान स्थिति के साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई निम्नलिखित में से क्या प्रभावी ढंग से कर सकता है? तो पहला है औद्योगिक इकाइयों में बिजली की खपत को कम करना, ये सही है। रोग निंदा, ये भी सही है, ये भी कर सकती है। टेक्स्ट टू स्पीच रूपांतरण, ये भी कर सकती है एआई। और विद्युत विद्युत ऊर्जा का वायरलेस ट्रांसमिशन, ये भी कर सकती है। यानी एक, दो, तीन और चार, ये चारों सही है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। सेट नंबर तैंतीस, सेट नंबर तैंतीस यहीं पे समाप्त होता है। अब हम लोग सेट नंबर चौंतीस को देखेंगे। सेट नंबर चौंतीस का पहला क्वेश्चन है, फीफा महिला फुटबॉल विश्व कप 2023 का विजेता कौन सा देश है? तो स्पेन इसका विजेता है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन द लास्ट हीरोज के लेखक है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, पी साईनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने मेरा बिल मेरा अधिकार योजना किस लिए शुरू की है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जीएसटी बिल भुगतान के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाचारों की सुर्खियों में रहा कखोब कखोवका जल कखोवका जलाशय। समाचारों की सुर्खियों में रहा कखोवका जलाशय निम्नलिखित में से किस देश में है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यूक्रेन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार के उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग द्वारा बारह तरजीही देशों की पहचान की गई है जिसके साथ व्यापार और निवेश को बढ़ावा दिया जाएगा। निम्नलिखित में से कौन से देश में शामिल नहीं है इसमें? तो इसमें से ऑस्ट्रेलिया शामिल नहीं है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कार्य योजना संहिता 2023 का संबंध निम्न निम्न में से किससे है? तो ये वैज्ञानिक वन प्रबंधन से है। इसका right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, International India Film Academy Award 2023 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किस फिल्म को मिला है? तो इसका right answer option number D हो जाएगा, दृश्यम टू को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की थीम क्या रखा गया था? इसका थीम रखा गया था नेशन फर्स्ट ऑलवेज फर्स्ट। तो इसका right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार निम्नलिखित में से किस मद पर भारत सरकार का रुपया सबसे ज़्यादा खर्च होगा? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ब्याज अदायगी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट कुबेर किस निकाय का एक परियोजना है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारतीय स्टेट बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में हुए जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में भारत की ओर से मुख्य समन्वय कौन था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, हर्षवर्धन श्रृंगला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी टीम रणजी ट्रॉफी 2022-23 की उप विजेता टीम रही है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बंगाल। सौराष्ट्र इसकी विजेता टीम रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश हाल ही में चर्चा में रही फाइव आइज गठबंधन का सदस्य नहीं है? तो फाइव आइज गठबंधन का सदस्य फ्रांस नहीं है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ वर्ष 2028 तक कार्मिक प्रबंधक तथा लोक प्रशासन क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने हेतु समझौता किया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सिंगापुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 2023 कब मनाया गया? तो ये 14 अक्टूबर को मनाया जाता है विश्व प्रवासी पक्षी दिवस। तो दोस्तों हमारा सेट नंबर 34 यहीं समाप्त होता है। अब हम लोग सेट नंबर 35 को देखेंगे। सेट नंबर 35 का पहला क्वेश्चन है, स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 के अनुसार श्रेणी वन में प्रथम स्थान इंदौर शहर को मिला है तथा दूसरा स्थान किस शहर को प्राप्त हुआ है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, आगरा। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है, प्रथम डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र पटना में खोला गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला महासागर तापीय ऊर्जा रूपांतरण संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, लक्षद्वीप के कावरत्ती में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा नौसैनिक अभ्यास ओशन शील्ड 2023 का आयोजन किया गया है? तो रूस के द्वारा किया गया है ओशन शील्ड 2023 का आयोजन। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुलाई 2023 में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स के अनुसार विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स के अनुसार विश्व में भारत का स्थान अस्सीवां है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मंत्रालय द्वारा आयुष वीजा जारी करने की योजना बनाई गई है? तो गृह मंत्रालय के द्वारा आयुष वीजा जारी करने की योजना बनाई गई। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नैनो डीएपी एसएसपी यूरिया मिश्रण को लॉन्च करने का सरकार का लक्ष्य कब तक का है? तो 2023 तक का है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश ने सिल्क रोडस्टर परियोजना शुरू करने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, चीन के द्वारा सिल्क रोडस्टर परियोजना शुरू की गई है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगस्त 2023 में भारत और बांग्लादेश के बीच चौदहवीं संयुक्त सीमा शुल्क समूह जेजीसी की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत ने श्रीलंका में डिजिटलीकरण को बढ़ावा देने के लिए कितने मिलियन की वित्तीय सहायता प्रदान की है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा, 450 मिलियन। अगला क्वेश्चन है, अरास डोरार गैस फील्ड किन दो देशों के बीच विवादित क्षेत्र है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा, सऊदी अरब और तथा कुवैत। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2023 के पदक तालिका में भारत का कौन सा स्थान रहा? तो प्रथम स्थान रहा है विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2023 में भारत का स्थान। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस तिथि को विश्व जल सप्ताह 2023 का आयोजन किया गया है? तो 20 अगस्त से 24 अगस्त तक विश्व जल सप्ताह दिवस का आयोजन किया गया। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस तिथि को पारसी नववर्ष मनाया जाता है? तो 16 अगस्त को पारसी नववर्ष दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी है। तो दोस्तों, हमारा आज का सेट यहीं पे कंप्लीट होता है। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारे चैनल से जुड़े रहें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।